Hey guys, I am the Weirdos और आज हम बात करेंगे Armaan malik Vishal pandey की सिचुएशन के बारे में कि एक्चुअल में हुआ क्या था उस दिन। तो जैसे कि ये लोग बिग बॉस हाउस में है और Armaan malik के साथ साथ उनकी वाइफ कृतिका और पायल मलिक भी बिग बॉस हाउस में है, जिसमें से एक वाइफ का उनका पायल मलिक का एविक्शन हो चुका है। तो ज़्यादातर क्या होता है ना कि वीकेंड के बार पे ये लोग बुलाते हैं गेस्ट वगैरह को, बट इन्होंने ना एज अ गेस्ट इस बार पायल मलिक को ही बुलाया था। तो पायल मलिक तो बाहर से बिग बॉस देख के आई थी, ठीक है, तो वो कुछ भी बोलेगी तो कोई भी यकीन कर लेगा। विशाल को उसने टारगेट किया, उसने विशाल को बोला कि तुमने कृतिका के बारे में गलत स्टेटमेंट्स, गंदे कमेंट्स पास किए हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं होता। विशाल ने सिर्फ इतना बोला था, कटारिया से ये लोग बैठे हुए थे, उसने सिर्फ इतना बोला था कि मुझे भाभी बहुत सुंदर लगती हैं। एंड मुझे नहीं लगता कि इस स्टेटमेंट में कुछ भी गंदा है, मतलब अगर सुंदर लगती हैं तो it's a तारीफ, ये it's a complement, तुम कॉम्प्लीमेंट की तरह लो इसे। ये क्या होता है कि गंदा स्टेटमेंट तुमने पास किया, ये कुछ गंदा नहीं होता, सबको पता है ये सारी चीज़ें सिर्फ तारीफ होती हैं। बट पायल ने वो सब चीज़ें इतनी घुमा फिरा के बोली कि तुमने ऐसे बोला था कि मुझे भाभी बहुत पसंद है, भाभी बहुत अच्छी लगती हैं, और भी बहुत सही गलत गलत चीज़ें बोली तुमने, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ था। और उस टाइम पे पायल ने ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर दी थी ना कि विशाल खुद का स्टैंड भी नहीं ले पा रहा था, क्योंकि सब लोगों को यही चीज़ हो रही थी कि पायल तो बाहर से देख के आई है तो कोई कुछ भी वो बोलेगी तो कोई भी यकीन कर लेगा ना। और I feel like कि ये लोग दिन में इतना कुछ बोलते हैं, चौबीसों घंटे इनका लाइफ चलता है, ये लोग क्या क्या बोलते हैं इनको याद भी नहीं रहता होगा कि इन लोगों ने कुछ बोला। तो विशाल के साथ ना ऐसे ही हो गया था कि उसको खुद को याद नहीं आ रहा था, कि उस, वो खुद कंफ्यूज हो गया था कि उसने you know ऐसा बोला है या फिर ऐसा दिख गया। तो ये चीज़ हो गई कि Armaan malik ने जब ये चीज़ सुनी, ऑफकोर्स जब वो पायल मलिक के मुंह से सुनेगा तो उसको गुस्सा आएगा, वो चीज़ उसकी जायज़ है and I understand it, but वहाँ पे ऐसा रिएक्शन देना कि तू मेरी वाइफ को सुंदर कैसे बोल सकता है, तू कैसे बोल सकता है मेरी वाइफ को अच्छा, like chill bro, it's just a compliment. मुझे नहीं लगता कि Armaan malik ने जो ये थप्पड़ वाली चीज़ करी है वो बिल्कुल सही थी। आई I mean mean, उसका रिएक्शन बहुत ही प्लान्ड सा था। Armaan malik और विशाल ये लोग बात कर रहे थे बस, उसने अचानक से थप्पड़ मार दिया कि पता भी नहीं चला कि you know कि क्या से क्या हो गया, लोग समझ भी नहीं पाए उस टाइम पे कि ऐसा कैसे हो गया। विशाल तक इतना कंफ्यूज हो गया था कि थप्पड़ कैसे मार दिया उसने। तो क्या बोलते हैं, विशाल ने भी ये चीज़ बोली थी, अगर आप लोग भी क्लिप देखोगे ना तो ऐसा लग, लग ही नहीं रहा था वो सिचुएशन में कि उसने वो बहुत गुस्से में और मार देगा, मतलब वो इतना शांति से बस इतना ही पूछ रहा था कि you know कि तूने ऐसा कैसे बोला, बट उसने ऐसे जो थप्पड़ मारा ना, that looked very planned, it was not out of rage. I feel very bad for Vishal क्योंकि वो बहुत ज़्यादा यंग है और उसके कैरेक्टर को, उसकी इमेज को बहुत गलत दिखाया जा रहा है। और Armaan malik की बात रही या पायल मलिक की बात रही, तो किसी को सुंदर बोलना it's not कि ऐसी बड़ी बहुत बड़ी गलत चीज़ बोल दी। सुंदर तो सिर्फ तारीफ होती है, जाहिर सी बात है अगर कोई भी बैठ के तुम्हें बोलेगा तुम बहुत सुंदर हो, तुम बहुत अच्छी हो, तुम बहुत गुड लुकिंग हो, देखने में it's not कि कुछ गलत चीज़ है, हर किसी को तारीफ पसंद है। ये फालतू का मुद्दा बनाया जा रहा था इस पॉइंट पे।
एंड मुझे लग रहा है ये सब सिर्फ कंट्रोवर्सी के लिए था कि ऐसे थप्पड़ मार दिया and all that just to stay in the Bigg Boss house. और पायल मलिक को सोशल मीडिया पे बहुत ही ज़्यादा लोगों ने बोला कि अगर तुम ये स्टैंड उस टाइम पे ले लेती जब कृतिका तुम्हारे घर में आई थी तो बेटर होता, तुम आज इस जगह पे नहीं होती एंड ऑल that. Payal Malik को भी बहुत ज़्यादा हेट मिला इस चीज़ के बाद। तुम अपनी पत्नियों को कंटेंट के लिए यूज़ करते हो, इतनी चीज़ें करते हो, अपनी पत्नी से व्यूज़ लेते हो and all that, and then तुम बोलते हो दूसरों को। अगर तुम्हें इतनी प्रॉब्लम है किसी के कॉम्प्लीमेंट करने से अपनी पत्नी पर, तो तुम घर में रखो, फिर उसको पब्लिकली ऐसे प्लेटफॉर्म पे दिखा क्यों रहे हो? मतलब यूट्यूब व्लॉग्स क्यों बना रहे हो तुम? बिग बॉस में क्यों आए हो उसके साथ? मत आओ फिर। इतना तो होता है, ये लोग कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ये तारीफ करते हैं, इतना तो चलता है, बट अगर तुम्हें इसे इतना भी बर्दाश्त नहीं होता देन डोंट डू इट, घर पे बैठो जाके। At the same time Chandrika जो वड़ा पाव गर्ल है, उसने भी ये चीज़ बोली कि विशाल की नज़र जो है वो बहुत गंदी है, उसकी आंखों में दिखता है। तो Chandrika, can you please shut up my girl. Like तुमने साई केतन के बारे में क्या बोला था कि साई केतन मुझे मसाज करने के पीछे पड़ गया था एंड मेरे घर में मेरा हस्बैंड भी देख रहा होगा, क्या सोच रहा होगा एंड ऑल दैट. ना ही बोले इस बारे में तो बेटर है। आप खुद दूसरे की इमेज पे गलत चीज़ें, गलत एलिगेशंस लगाते हो, क्योंकि साई केतन ने तो ऐसा कुछ भी नहीं करा था। उसने बस एक बार आउट ऑफ कंसर्न पूछा कि क्या आपको दर्द हो रहा है, मैं आपकी मसाज कर दूँ हाथ पे, तो इसमें क्या गलत है अगर कोई तुम्हारी फिक्र कर रहा है तो। हर चीज़ को इतना कंट्रोवर्शियल बना दिया है ना कि लोग ये भूल जाते हैं कि दूसरे लोगों की इमेज और कैरेक्टर भी आती है, वो भी नेशनल टेलीविजन पे। Okay, so that's it for today's video. I hope कि तुम लोग अच्छे हो गए एंड uh, अगर तुम लोग चैनल पर नए हो तो डू चेक आउट माई दूसरी वीडियोस। आज के लिए सिर्फ इतना ही, टिल देन बाय।